हालो दोस्त एक बहुत बड़ा सवाल है क्या railway life LP channel को बंद कर देरा चाहिए क्योंकि गलात information देता है तो यह सवाल का जब आप आपके उपर छोड़ देता हूं लेकिन इस वीडियो का में मकसद है कि railway life LP channel आपको बोला था कि में लिस्ट से कोई waiting list में नहीं जाएगा चाहे वो LP हो चाहे वो technician हो चाहे आपका PCM candidate signal and telecom का है चाहे cut up बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा तो यहां भी कर रहा है cut up नहीं बढ़ेगा और नहीं बढ़ेगा उसका प्रूप देते हैं इस वीडियो में आपको प्रूप के साथ लेके आए है कुछ ऐसे भी है जब LP की cut up 60 गई है तो 32, 33, 34 नमबर वाले को RRB मुझे परकूर में selection हो चुका है तो कहे cut up नहीं बढ़ेगा तो नहीं बढ़ेगा तो यहां पर सवाल इसलिए उठ रहा है कि कुछ लोगों का comment रहा कि आपकी अवास सुनके बोल लेते हैं कि आप बुड़े हो कोई दिकत नहीं है सब कोई होता है और यह maturity होनी चाहिए कि सही बोला जाए इसमें कोई दिकत नहीं है कुछ लोग यह समझते है कि मेरे channel पे बहुत सारे subscriber है तो मुझे बहुत ग्यान है कुछ लोग यह भी सोतते है कि मैं बोल दूँगा तो लोग दूसरे वाले channel पे जाके गलत सालत बेवार करेंगे जिसके क अच्छा की जरूरत अभी है या किसे सिखने की जरूरत है यह पब्लिक पे छोड़ देते हैं और वो comment box आपके लिए open है तो यहां आर आर भी मुझे अपर पूर के प्रस्पेक्ट में बात करेंगे technician का पैनल आ चुका है जिसमें हम पैनल में आपको exact data दिखाएंगे कि कैस से candidate first priority नहीं रहते हुए भी एलपी first priority रहते हुए भी technician क्वालिफाई किया है क्योंकि बेचारे का नंबर 32 था अब इस पर हम डिसकस नहीं करेंगे कि 32 नंबर क्यों आया क्योंकि यह उनकी अपनी preparation के उससाब से होगी लेकिन जो आपका result आया उसमें उनका नाम है नाम के सा साथ आपको role number verify करा देंगे नंबर verify करा देंगे psycho qualified verify करा देंगे और उनकी community के साथ आपको category number verify करा देंगे तो चले डिखते हैं दोस्त नहां से आपको verify कराते हैं तो सबसे पहले जानते हैं कि technician का cut-off नहीं बढ़े सब्सक्राइब कि अब और लोगों की डिमांड है कि अब प्रूप देना ही पड़ेगा या चैनल आपको बंद करना पड़ेगा नहीं तो लोग किसको क्या कहेंगे वो दूसरे को सुचना है हमने आपको प्रूप देना है तो हम चलिए आपको प्रूप देते हैं तो सबसे पहले चलते हैं देख लेते हैं पैनल आपने देखा होगा कल भी देखेते हैं हमने वीडियो के साथ आपके साथ आये थे देख लीजिएगा मुझा परपूर का है और डेट देखना चाहेंगे जिनको कनफ्यूजन होगा तो डेट हाइस कोई भी हो सकता है अगर आपने पहले नंबर पर कटप नहीं किलियर किया दूसरे नंबर पर कटप नहीं किया तो तीसरे नंबर आपके लिए हाइस कटेगरी हो गई यहां पे अगर आपने पांचवे नंबर पर किलियर किया और चौंथे तक आपका कटप नहीं किलि हुआ है समझ जाईएगा अब इस पैनल में देखिएगा तो सारा का नाम अलग-अलग कैटेगरी बाई दिया हुआ है कैटेगरी नमबर 18 में दो 25 आप में आपका तो ज़्यादा कंडिडेट हैं यहां पे में 78 और इसी 25 में हमारा नाम है जिस कंडिडेट को ढूना है और यह नमबर देख लिएगा यहां पे है 15 10 16 08 86 90 022 यह नमबर याद रखिए अपने मेमोरी में और चलते हैं आपको दिखाते हैं एक एक करके प्रूप तो प्रूप दिखाने से पहले हमें समझना होगा कि क्या है यहां का कटप का सीडूल तो कटप का सीडूल हमारे पास RRB मुझपरपूर में है एक हम हाइलाइट आपको कर दें कि जितने भी यहां पे RRB मुझपरपूर में मेन लिस्ट यार रेगुलर कंडिडेट का कटप आया था RRB मुझपरपूर में उसमें नॉर्मल कमूनि 40 गया था जो minimum है AC के लिए 34 गया था HT के लिए 44 गया था और OBC के लिए 30 गया था देख सकते हैं इसमें तो कोई आपको confusion नहीं होनी चाहिए इस cut up के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो candidate का अगर 30 बद 30 नमबर है तो किस में हो सकता है qualify यूर में हो सकता है, नहीं हो सकता है, एसी में हो सकता है, नहीं हो सकता है, एसी में नहीं हो सकता है, केवल OVC एक चांस है, उसमें हो सकता है, ना एक सर्विसमें ना OH, PWBD में भी नहीं हो सकता है, जिस कंडिडेट का 32 स्कोर है, तो इसी को वेरिफाई कराना हमारा काम था, औ और एक एक करके आपको दिखा देते हैं अब कंडिडेट का हमने दिखा दें पहले आपको कंडिडेट का CBT का स्कोर तो सबसे पहले देखिएगा अस्कोर जेनरेटेड डेट क्या है 26 चार दोजार उनीश 26 तारीक को यह अस्कोर जेनरेट हुआ था एलपी CBT 2 और साइको कब हुआ है साइको का पता ही होगा उसके बाद रिजल्ट का स्कोर जेनरेट हुआ था उसके बाद रिजल्ट आई थी आरर भी मुझा परपूर है रॉल रेजिटेशन नंबर में हटा दिया हूँ रॉल नंबर देख लिजे फिर से 15 10 16 86 69 002 है या नहीं है अब यहां देखे प्रस्ण अटेम्ट इन्होंने एकसट किये थे 27 करेक्ट था 34 इनकरेक्ट हो गया जो बहुत गड़बड है लेकिन फिर भी जोब मिला है तो यहां पर कश सकते हैं एक प्रस्ण को इगनोर है 100 नंबर का प्रस्ण है यानि CBT 2 100 नंबर का है यह बेरिपा थोड़े से बढ़ गए एक क्वेस्टन इगनोर करने के कारण और नर्मिलाइजेशन मार्च कितना हुआ 32.35 ट्रेड कौन सा था फीटर था पोस्ट प्रिफिरेंस आपके सामने है पहले एलपी पहले एलपी दो प्रस्ट प्रिफिरेंस एलपी का है यानि एलपी मेकेनकल ए कैरीज एन वेगन जो फीटर का सबसे कम कटफ जाने वाला आरारवी मैक्सिमुम आरारवी में इसमें कटफ कम गया है क्योंकि पोस्ट जादा होता है और इसको अपलाई कम लोग करते हैं क्योंकि ये डिपो बगेरा और ये थोड़े से जोब मेन लाइन की जोब नहीं है अ साइको के लिए तो क्वालिफाई हो गए यस है लेकिन 32 नमबर में एलपी कौन देगा आप बता सकते हैं क्योंकि नहीं मिलेगा क्योंकि आप जानते ही हैं एलपी की कर्टाप यहां 60, 61, 62, 63 गया था OBC का समझ सकते हैं और जो कंडिडेट का 32 नमबर है उसको एलपी तो मिल से रहा साइको में कितने स्कोर करेंगे 30 वाई 30 भी करते तब जाके इनका इसमें से 25 नमबर इसमें से 70 परसेंट यूज होता तो यह किस नमबर यहां से और 30 नमबर यहां से भी यूज होता तब इनका नमबर 51 बनता यानि एलपी तो पॉसिबल ही नहीं तो किसमें ही पॉस लिया उसके बाद हम अगले में चलेंगे तो अगला हमें दिखेगा जो रिजल्ट है रिजल्ट हमने आपके लिए ला रिया है और आर भी मुझा पर पूर बढ़िया से देख लीजिएगा और आपको नंबर भेरिफाई करने के लिए एक बार फिर से नंबर याद करना पड़ेगा बिना नंबर के तो हम कर नहीं सकते तो यह है जिनका रोल नंबर 1510-166-69-00-22 याद रखिएगा 1510-166-69-00-22 आप इनको देखते हैं रिजल्ट में हम रिजल्ट में चलेंगे तो रिजल्ट आपके सामने है बिलकुल रिजल्ट है और कटाइगरी नंबर कितने पे है 25 यहां से हमने आपको पहले ही दिखा दिया था एक दो तीन चार आपके पास भी यह लिस्ट होगा ज़रूर देख लीजिएगा नहीं कहिएगा कि यह नंबर चेंज किया हुआ है तो आप अपने हिसाब से इस लिस्ट को डाउनलोड कर ले जो पैनल का है उसमें 1510-166-69-00- कंडिडेट का सुनारा या चरो में नाम है अब किस चैनल को बंद होना चाहिए यह डिसिजन आपके उपर छोड़ देते हैं क्योंकि अपने मुह से बड़ी बात बोलना थोड़ी से सही नहीं है सही तो उनके लिए है जिनको ग्यान नहीं है ग्यान के लिए आपको क्या होत है हमेशा आपको continuous learning करना परता है और जो भी public में बोलना होता है थोड़े ध्यान से technically समझ के बोलना होता है तो कह दें अब सवाल आपके उपर छोड़ देते हैं कि railway life LP channel बंद होना चाहिए या नहीं होना चाहिए आप जरूर बताइएगा या इसके बदले और भी channel बंद हो कहूंगा मैं well respect करूंगा कि आप चलाते रहो लेकिन सुचना सही दो नहीं तो यह public है public सब जानती है थैंक यू